ये आपको नंबर, ये नंबर यूट्यूब पे पड़ा है।
बतिया बतिया।
हेलो,
काहे बतिया सुनत ना हुआ?
का फुसला के मारे के पला।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कैसे मालती चौहान की डेथ हो गई। अभी बहुत ज्यादा मीडिया के अंदर आक्रोश है कि आखिर इसमें किसका हाथ है, विष्णुराज का हाथ है या खुद खुदकुशी कर ली मालती चौहान। अभी बहुत सारे राज खुलने बाकी हैं, तो प्लीज इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। कुछ ऐसे चीजें आप एविडेंस आप लोगों को मैं दिखा रहा हूं जिनको देखकर आपको थोड़ा बहुत तो समझ में आ जाएगा कि आखिर इस हत्या के पीछे क्या बात है।
किसका हाथ?
ठीक है, और ये जो मैंने वीडियो आपको पहले दिखाया है मालती चौहान जिसमें बात कर रही हैं विष्णु चौहान से कि बेला फुसला के क्या बुला रहे हो, मुझे मारने के इरादा क्या है, और उसके ठीक बाद में एक हफ्ते के बाद में जब ये बात होती है, उसके बाद में जैसे ही मालती चौहान अपनी ससुराल आती हैं और सुबह पता लगता है कि उनकी डेथ हो गई,
शाम को आती सुबह मर जाती।
सुबह मर जाती। अब आप लोग इस वीडियो से अंदाजा लगा सकते हैं कि आखिर ये सब हुआ कैसे। अभी बहुत सारे लोग हैं, गोरखपुरिया भौजी हैं, राधा राज गोरखपुर है, गुड़िया गोरखपुरिया है, बहुत सारे लोग अपने व्यू छापने के लिए वीडियो बनवा रहे हैं, लेकिन किसी ने सोचा है मालती चौहान के बारे में? अभी कोई भी ऐसा यूट्यूबर नहीं होगा जिन्होंने हेल्प किया हो और वीडियो ना बनाया हो। हर चीज का वीडियो, वो मा-, गोरखपुरिया भौजी वो उसको दिलासा दे रहे हैं, उसके पति सामने से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, दिखा रहे हैं। यार ये सब बंद करो यार, किसी की जान गई हुई है और आप लोग वहां पे वीडियो वीडियो गेम खेल रहे हो। मालती चौहान जो आज हम, हम लोगों के बीच में नहीं, आप ये सोचिए ना कितना कमाती थी, महीने का 4 लाख 5 लाख रुपए कमाती थी, और आज उसका जो अंतिम संस्कार हुआ है वो चंदे के पैसों से हुआ है। आप सोच सकते हैं। ऐसे में तो गोरखपुरिया भौज बोल, बहुत बोलती हैं कि मैं इतना कमाती हूँ उतना कमाती हूँ, चंदा लगाने की क्या जरूरत थी, सारा पैसा लगा देती तब समझ में आता कि हाँ ठीक है चलो आपने कुछ किया।
और क्या, कौन सा दस पचास हजार लगता।
भाई ये बता क्या रहा हूं, ये सारे लोग बस अपने व्यू छापने के में लगे हुए हैं। मैं मीडिया वालों से यही दरख्वास्त करता हूं, मालती चौहान, विष्णुराज, अर्जुन, इनके घर पे अब ये यूट्यूबर तो बिल्कुल नहीं जाने चाहिए, क्योंकि इन लोगों ने बहुत ज्यादा बखेड़ा खड़ा कर दिया है। नहीं तो इतना बड़ा बखेड़ा नहीं होता है। गोरखपुरिया ने ही उनको फोहरी का नाम दिया था, गोरखपुरिया भौजी, और आप फोहरी के लिए आप इतना परेशान हो रही हो, सब दिखावा कर रहे हो आप लोग, ठीक है।
पहले कितनी लड़ाई हो रही थी।
बहुत ज्यादा मतलब बहुत दुख की बात है कि आज बताओ मालती चौहान हमारे बीच में नहीं है और ये सारे यूट्यूबर अपने व्यू छापने पे लगे हुए हैं।
कभी युवराज को लेकर वीडियो बनाया जा रहा है, कभी उसकी बहन शांति चौहान को दिखाया जा रहा है, कभी उसके बाप के सामने में क्या करोगे क्या करोगे। यार सबको पता है, कैमरे के पीछे भी कुछ काम कर लिया करो, हर चीज कैमरे के सामने मत किया करो। आप लोगों ने इस चीज को इतना बढ़ा दिया, इतना उछाल दिया, इसी की वजह से आज मालती चौहान हमारे बीच में नहीं है। पहले आप लोगों ने विष्णुराज को बढ़ावा दे दिया, उन्होंने वीडियो खेल का गेम खेल खेल के खेल खेल के उसको इतना बदनाम कर दिया, इतना टॉर्चर कर दिया, अब कौन सा मुंह लेके उसके घर में रहती।
वीडियो बना बना के।
किसी औरत को जलील कर दो, वीडियो बना के पचास वीडियो बनाओ, उसके बाद में वो आपके घर पे रहेगी तो आप सोचो उस औरत के ऊपर क्या बीतेगी। और कई बार उसने बोला भी है, कई बार उसने बोला भी है कि विष्णुराज का साथ मैं जिस दिन मैं छोड़ूंगी ना अपने बेटों को भी मार दूंगी। लेकिन एक मां की ममता जाग गई होगी, नहीं मार पाई होगी, लेकिन खुद तो लटक गई ना फंदे से, लटक गई या लटका दिया। वो तो अभी पुलिस वाले हैं, पुलिस वाले तो आपको पता है ना, बाल का खाल निकालते हैं और सब चीज का पता लगा लेंगे। इसमें गोरखपुरिया भौजी का भी हाथ है कहीं ना कहीं, इन्होंने बहुत इस चीज को बढ़ावा दिया है, आग में घी डालने का काम किया है। आपको आग में घी नहीं डालना चाहिए था, लेकिन नहीं, आप लोगों को बस व्यूज, व्यूज छापने थे और आपके व्यूज के चक्कर में आज देखिए उस छोटे से बच्चे का क्या होगा। चार साल का बच्चा है युवराज, उसके पिता जेल में है, उसकी मां की डेथ हो गई है। अभी सब लोगों ने देखा गोरखपुर उसको गाड़ी में लेके जा रही थी, कितना रो रहा था, एकदम उदास चेहरा। सोचो ना, तीन साल चार साल के बच्चे के ऊपर क्या बीतेगी, जिसका बाप जेल में हो और मां की डेथ हो गई हो। तो कुछ तो शर्म करो मीडिया वालों, ये सब दिखाने से पहले किसी की हेल्प करो। हर चीज का वीडियो बनाना जरूरी नहीं होता है। मैंने भी मालती चौहान के साथ में कई मीटअप किए हैं, मैं गया भी, लेकिन इस तरह की वीडियो नहीं शूट किया जिस तरह की आप लोगों को मिल रहे हैं बाकी लोगों के। बस वीडियो शूट करते जा रहे हैं, शूट करते जा रहे हैं, तीन तीन घंटे पे, दो दो घंटे पे वीडियो आ रही हैं। और जो बोलते हैं कि मेरे बहुत सारे व्यूज आते थे, उठा के देख लो। मालती चौहान विष्णुराज, इनके जो झगड़ा झगड़ा हुआ है, इसके झगड़े के पहले देख लो उनके कितने व्यूज आते हैं। राधा राज गोरखपुर तीन हजार, दो हजार, पंद्रह सौ व्यूज आते थे, अभी एक लाख, डेढ़ लाख, तीन लाख व्यूज छाप रही हैं। और हर दो घंटे पे वीडियो, एक घंटे पे एक दिन में एक वीडियो आती थी आप लोगों की। अब एक दिन में चार वीडियो, पांच वीडियो क्यों डाल रहे हो? व्यू छापने के लिए, पैसा कमाने के लिए ना, तो लगा दो उस पे। फिर क्यों बोल रहे हो कि आप लोग नहीं, चंदे के पैसों से इनका वो हुआ है। शर्म करो, इंसानियत है आप लोगों में। तो मेरी ये वीडियो ना आप लोग शेयर करना उन लोगों तक, ताकि उन लोगों को पहुंचे ये वीडियो।
मैं इन लोगों से डरता नहीं हूं क्योंकि उन्होंने बहुत गलत किया है। आज एक परिवार को एक बच्चे से दूर कर दिया और कुछ नहीं है। मुझे तो तरस आता है मालती चौहान की छोटी बहन शांति चौहान उनके बाप के ऊपर, आखिर उनके ऊपर क्या बीतेगी जिसकी बेटी, जिसकी बहन आज इस दुनिया में नहीं है। चलिए फिलहाल इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, बहुत ज्यादा हो गया, बिल्कुल मूड खराब है। एक अच्छी यूट्यूबर, एक अच्छी कलाकार आज हमारे बीच में नहीं है। दुख तो बहुत है, लेकिन क्या करें, जो हमारे बीच में नहीं है उसके लिए हम बस दो मिनट का मौन ही धारण कर सकते हैं, उसके अलावा हम उसके लिए कुछ नहीं कर सकते।